आज हम बनाएंगे सूजी के बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार लड्डू, वो भी सिर्फ तीन चम्मच घी से बनाने वाले हैं। और इसको बनाने के लिए आपको चाशनी या फिर मावा बनाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल तरीके से आज मैं suji ke laddu बनाने वाली हूँ। तो दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आइए अब हम इसे बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए एक पतीला लेंगे और पतीले के अंदर डाल देंगे दो कप दूध। अगर आप इसे लीटर में देखते हैं तो ये आधा लीटर दूध है। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं और दूध को हमें उबलने देना है। तो दूध में एक उबाल आ चुका है। अब मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर गाढ़ा करेंगे। गाढ़ा करने से पहले मैं इसके अंदर चीनी डाल रही हूँ। तो अभी मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप चीनी डाल रही हूँ। आगे मैं एक कप चीनी और इस्तेमाल करूँगी, तो वो मैं आपको बाद में बताऊँगी कि वो कैसे करना है। और दूध में मैंने चीनी डाली है, इसलिए हमें इसे चलाने की ज़रूरत नहीं है। बिना चलाए भी इसको गाढ़ा कर सकते हैं, बिल्कुल भी नीचे नहीं लगेगा। तो हम क्या करेंगे, इसे तब तक गाढ़ा करेंगे जब तक कि जितना हमने दूध लिया है उसका वन फोर्थ ना बच जाए। यानी कि हमने दो कप दूध लिया है तो आधा कप दूध हमारा बचना चाहिए, इतना ही गाढ़ा करना है। तो जब तक दूध गाढ़ा हो रहा है तब तक हम इधर दूसरी तैयारी करेंगे। तो ये मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम तीन चम्मच घी डाल देंगे। तो मैंने इसके अंदर तीन चम्मच घी डाल दिया है और अब हम घी को पहले गर्म होने देंगे। तो घी हमारा गर्म हो चुका है और अब मैं इसके अंदर सूजी डालूंगी। तो सूजी हम इसके अंदर डेढ़ कप डालेंगे। जिस कप से हम चीनी और दूध लेंगे उसी कप से मैंने सूजी डाली है। अगर आप कटोरी लेना चाहते हैं तो एक कटोरी फिक्स कर लीजिए, फिर उसी से सभी चीज़ों को डालिए। तो मैंने डेढ़ कप सूजी इसके अंदर डाल दी है और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए हमें भुनना है। अगर हम इसे हाई फ्लेम पर भूनते हैं तो कहीं से ये ज़्यादा सिक जाएगी और कहीं से कम सिकेगी, तो लड्डू का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसीलिए हम इसे लो फ्लेम पर ही लगातार चलाते हुए भूनेंगे। और अब जो हमारी सूजी है वो हल्की भुन चुकी है। तो इस समय हम क्या करेंगे, इसके अंदर desiccated coconut डालेंगे, यानी कि नारियल का बुरादा। तो मैं इसके अंदर आधा कप desiccated coconut डाल रही हूँ। आप इसकी जगह सूखा नारियल को भी मिक्सी में चलाकर डाल सकते हैं। और अब हम इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। नारियल हमने बाद में डाला है क्योंकि नारियल को भूनने में बहुत कम समय लगता है और सूजी को भूनने में ज़्यादा समय लगता है। और सूजी अभी हमारी बहुत गर्म है, इसलिए नारियल बहुत जल्दी भुन जाते हैं, लेकिन हमें बहुत अच्छे से नारियल डालने के बाद भूनना है। तो मैंने इसे भून लिया है और अब हम क्या करेंगे, इस समय इसके अंदर चीनी डालेंगे। तो मैं इसमें एक कप पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। चीनी डालकर भी हमें बहुत अच्छे से भूनना है। जब चीनी को सूजी के साथ भूनते हैं तो सूजी का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है और सूजी हमारी खिली खिली हो जाती है, उसके दानेदार हो जाती है हमारी सूजी।
तो मैंने चीनी डालने के बाद भी इसे अच्छे से लो फ्लेम पर भून लिया है। तो सभी चीज़ें हमारी भून चुकी है। अब मैं इसके अंदर थोड़े से dry fruits डाल दे रही हूँ। तो मैं इसके अंदर काजू, किशमिश और बादाम डाल रही हूँ और इनको भी अब हम सूजी के साथ भून लेंगे। तो ये मैंने वन फोर्थ कप डाले हैं, आप अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस समय चाहे तो आप इसके अंदर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसके अंदर इलायची का पाउडर नहीं डाला है। बिना इलायची के पाउडर के भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है फ्रेंड्स। तो सूजी हमारी अच्छे से भुन गई है। इस समय हम गैस को बंद कर देंगे और दूध देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दूध भी हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो हमारा मलाईदार दूध बनकर तैयार है। अब ये बिल्कुल आधा कप दूध बचा है। तो इस समय हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट सूजी के अंदर डाल देंगे। तो मैं पूरा दूध सूजी के अंदर डाल दे रही हूँ। पूरा दूध मैंने सूजी के अंदर डाल दिया है। अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और इसे अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे। जैसे जैसे सूजी के साथ मिक्स होगा, सूजी हल्की सी गीली हो जाएगी, लेकिन बिल्कुल भी ना घबराएं, इसका टेस्ट हलवे जैसा बिल्कुल भी नहीं आने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से हमने इसे बनाया है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। बल्कि लड्डू को बांधने में आसानी होगी और लड्डू को बांधने के लिए आपको एक्स्ट्रा घी या एक्स्ट्रा दूध की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दूध डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से चला लिया है और अब आप देख सकते हैं ये हल्का हल्का गीला गीला हो गया है। लेकिन अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे जैसे ठंडा होगा तो इसके दाने खिले खिले हो जाएंगे और ये हल्का सूखा सूखा हो जाएगा। तो मैंने अभी गैस को बंद करने के बाद इसे अच्छे से चला लिया है, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म थी तो इसलिए मैंने इसे ऐसे नहीं छोड़ा है। और अब हम इसे गैस से नीचे रख देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अभी जो मिक्सचर है वो हमारा काफ़ी गर्म है, इसलिए ये आपको इस तरीके से दिख रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ठंडा होगा बिल्कुल ये खिला खिला हो जाएगा, जैसे हमारे लड्डू का मिक्सचर होता है। तो अब आप देखिए ये ठंडा हो चुका है, लेकिन पूरी तरीके से ये अभी भी ठंडा नहीं हुआ है। तो जब ये हल्का सा गर्म रहेगा तभी हम इसे बांध लेंगे, क्योंकि अगर आपने इसे बहुत ज़्यादा देर रख दिया और ये बहुत ज़्यादा जब ठंडा हो जाता है तो बिल्कुल पाउडर जैसा हो जाता है, तो लड्डू को बांधने में बहुत दिक्कत आती है। इसलिए आप इसे हल्के गीले में ही बांध लीजिए ताकि बांधने में आसानी हो और आपको एक्स्ट्रा घी या फिर एक्स्ट्रा दूध ना डालना पड़े। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा मिक्सचर हाथों में लेके इस तरीके से दबा के रोल कर लिया है। तो हमारा ये वाला लड्डू बनकर तैयार है। मैं आपको दो तीन लड्डू और बना के दिखाती हूँ। बहुत आसानी से ये लड्डू बन जाएंगे।
हमने इन लड्डुओं को बनाने के लिए मावे या फिर चाशनी का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा जिस तरीके से हमने दूध को गाढ़ा करके डाला है। और आप इन लड्डुओं को एक हफ्ते तक एयर टाइट डब्बे में भर कर रख दीजिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।